नमस्कार दोस्तों, Class 8, Mathematics, CBC Board, Lecture No. 7, Chapter 1, Rational Numbers Rational Numbers के इस सीरीज में हमने इससे पहले जो वीडियोज बनाया हैं उसमें नेचरल Numbers, All Numbers, Integers इनके बारे में Properties और Laws इनकी चर्चा की थी अब इस वीडियो में हमें Laws of Rational Numbers डिसकस करना है तो इसके पहले जो लेक्चर नमबर 6 हुआ था उसमें हमने Laws of Rational Numbers के तीन Laws जो हैं वे एक्समें किये थे तो यह वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी को रिक्ष्ट है चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक और शेयर करें और बेल आकम प्रेश करें जिससे कि आपको आने वाले हर वीडियो का निटिपिकेशन मिल जाए और वो वीडियो आप सबसे पहले देख सकें और क्लास 6 से लेकर क्लास 3 तक के जो वीडियो शुरू कर रहा हूँ तो उनको सर्च करने के लिए अगर आप क्लास 8 में हैं तो आपको सर्च करना है महेश वरांडे क्लास 8 तो आपको अपने क्लास के सभी वीडियो की प्लेलिस्ट मिल जाएगी तो उनमें से जो भी वीडियो श आपको देखने हैं जिस भी चप्तर के वह आप देख सकते हैं तो चलिए हम शुरू करते हैं अब यहाँ पर डिस्ट्रिबिशन करना है मल्टिप्लिकेशन का डिस्ट्रिबिशन और एडिशन अगर bracket के अंदर addition होती है तो अगर दिखें A into in bracket B plus C तो bracket के अंदर B plus C है और bracket के बाहर multiplication sign है तो इस multiplication का हमें distribution करना है B or C के लिए तो A into B यहां पर हो सकता है प्लस A into C फिर यही जो multiplication और addition है उसके दो statement हो सकते है जहांपर bracket जो और एक hand side में है और number left hand side में अब बिल्कुल इसका उल्टा भी हो सकता है कि अगर पहले हम bracket लें और फिर उसे A से multiply करें तो यहां पर भी क्या होगा B को A से multiply होगा B into A प्लस यहां का sign C को A से multiply होगा C into E अब यह है distribution of multiplication or addition अब next जो part है distribution of multiplication or subtraction अगर bracket के अंबर subtraction होता है तो भी हम यह distribution law यूज कर सकते हैं आप देखे distribution law जो है इससे पहले भी हमने rational numbers के लिए explain किया था integers के लिए explain किया था whole numbers के लिए same यहां है यहां पे भी में मक्सद कहा है इस distribution law का bracket के अंदर हमें multiply करना है bracket के अंदर अगर दो terms हैं उनमें plus or minus का sign है तो bracket के बाहर जो भी number bracket से multiply हो रहा है उससे हमें bracket में दोनों numbers को multiply करना है तो a into b यहां पे होगा minus a into c होगा अब अगर bracket हम पहले लेते हैं b minus c और a से multiply करते हैं into e तो b को a से multiply होगा b into e minus a bracket के अंदर जो हो यहां पे रहेगा और c को a से multiply होगा c into e तो इसी तरीके से जो rational numbers होता है उनमें एक numerator denominator होता है तो अगर हम 2, 3 ऐसे number लेते हैं तो वो natural भी हो सकते हैं अब यह 2 by 3 जो हो natural नहीं है whole number भी नहीं है, integer भी नहीं है यह rational number है तो हम यहां पे 3 rational numbers ले रहे हैं 2 by 3, minus 3 by 5 और अब हम यहां पे distributed law use करेंगे अधिके distribution law और associative law में difference है associative law में क्या होगा bracket के बाहर भी same sign रहेगा plus multiply का तो bracket के अंदर भी multiply ही रहेगा लेकिन distribution law में bracket के बाहर जो sign रहेगा उसका उल्टा तो हम नहीं कहेंगे bracket के बाहर multiply ही रहेगा bracket के अंदर plus या minus रहेगा तो हमें 2 by 3 से minus 3 by 5 को एक बाहर multiply करना है और plus sign लिखकर फिर 2 by 3 से 7 by 10 को multiply करना है तो यहां हम इस example में check करेंगे distribution law use करने के बाद जो left hand side आती है और जो right hand side आती है यह दोनों भी equal होते हैं या नहीं होते हैं यह हमें चेक करना है यहां पर तो चलिए हम चेक करते हैं तो left hand side पहले solve करते हैं तो left hand side में 2 by 3 into in bracket minus 3 upon 5 plus 7 by 10 अब जबकि board में सुरूर के हिसाब से bracket first आफ उसके बाद में division, multiplication, addition, subtraction ऐसे आमें chrome रखना चाहिए operations perform करने के लिए अब यहां पर addition solve करने हैं तो पहले 2 by 3 as it is into 5 or 10 इन दनों का जो LC महोगा हो होगा 10 अब 5 to the 10 minus 3 to the minus 6 plus 10 on the 10 तो 7 on the 7 तो 2 by 3 into 2 by 3 into minus 6 plus 7 तो यहां पर different sign होगा तो suppression होगा 7 minus 6, 1 divided by यहां पर रहेगा 10 अब multiply करना है तो 2 into 1, 2 divided by 3 into 10, 30 तो left hand side में answer आगे है 2 upon 30 अब right hand side में जो भी expression है उसकी भी value 2 by 30 ही आने चाहिए तो right hand side right hand side solve करते समय 2 by 3 into minus 3 by 5 plus 2 by 3 into 7 upon 10 तो यहां पर हमें दोनों brackets का multiplication पहले solve करना है मतलब first bracket का multiplication अलग, second का अलग और यह दोनों solve करके उनके addition करनी है तो एक step में एक bracket solve होगा दूसरी step में दूसरा होगा तो यह दोनों operations अलग-अलग है तो इसलिए एक ही step में हम दोनों bracket का solve कर सकते हैं फिर जो भी होगे उसे हम add करेंगे दोनों को तो यहाप 3 गुंदा 3, 3 गुंदा 3 minus 1 as it is plus 2 into minus 1 यहापके minus 2 रहेगा divided by 5 into 1, 5 plus multiply है तो यहापके 2 गुंदा 2 2, 5s are 10 तो 7 into 1, 7 divided by 5 into 3, 15 15 और 5 यह भी इनका LCM आयेगा वो आयेगा 15 तो 5, 3s are 15 minus 2, 3s are minus 6 plus यहापके minus 6 plus 7 तो यहापके subtraction होगा तो 7 minus 6, 1 greater number का sin plus plus 1 upon 15 अभी इनका पे दिखे 2 upon 30 को हम simplest formula लेख सकते हैं 2 अजा 2 2 15 जा 30 तो यहापके भी 1 by 15 ही आ रहा है जबकि 2 by 30 हमने लिखा था तो 1 by 15 यहापके भी आ गया है तो यहापके हम कह सकते हैं कि दोनों साइड इकोल हैं left hand side और right hand side तो LHS is equal to RHS यहापके हम लेख सकते हैं left hand side is equal to right hand side तो इसका मतलब distributive law जो है वो यहापके hold हो चुका है अब जो next law है 50 law वो है existence of additive identity existence of additive identity तो additive identity का मतलब इसके पहले हमने identity element के बारे में explain किया था कि ऐसा number जो किसी भी number को अपनी identity दिखा दे तो उसे उस operation के लिए identity element हम कहते हैं जैसे कि अगर हम addition operation ले रहे हैं तो अगर कोई number यह number है और वो rational number है तो suppose small a belongs to capital Q rational number है तो ए में क्या plus करने के बाद additive inverse है तो क्या plus करने के बाद हमें ए ही मिलेगा ए की identity ही रहेगी तो वो है 0 तो 0 is additive identity अब आप कह सकते हैं कि additive identity तो आपने natural numbers sorry whole numbers के लिए भी ली थी integers के लिए भी ली थी तो यहाँ पर होगा क्या कि जब भी दो पूइ ली करें ली था गूए ली ली